यह देखिए यह कौन से साप है यहां पर गरम जली निकालते वह दिदी कौन गाव के दिदी तुमनो पूरा जगा मस्त महले आज पूरा यहां का यहां के देखिए आप सभी को लेकिया है पिथमपूर और एक दिवसी यहां पर आज मेला लगती है चलिए पूरा मेला घुआते हैं और बाबा कलेश्वर नात कर दर्सन भी कराते हैं आप सभी को बने रहे हमारे इस्टुडियो में पांक तक देखिए यहां पर लोगों की बेड़ आप सभी देखिए सकते हैं और पूरे इदर पुकाने लगी हुए दोस्तों एक दिन के है अभी यह मेला एक मेला जो है वो रंग पंश्मी में लगती है जोगी दस दिन तक रहता है और अभी एक दिवसी में भी देख सकते हैं कहां कहां से हैं लोग यह देखिए बुकाने पूरा लगी हुए दोस्तों यहां पर क्राउड देख सकते हैं वह आपरे भेंकर भीड़ है दोस्तों यहां पर कुले देखिएं कि आप देखिए हैं कि अधी जाते हैं सभी बाबा करपार में तरसन करने के लिए अभी अपर लोग मंदिल द्वार पर जिस्ट पूंचे होंगे कि यहां तक पहुंचने में आधा गंड़ा का समय लगया दोस्तों इतना जादा क्राउट देखने को मिले यहां पर चली अभी बाबा कलेश्वा नाथ का दर्सन कराते हैं आप सभी तो देखिए यहां पर गरम गरम जलेबी निकालते वह दिदी कौन आपके दिदी तुमलो हां सिवनी से चापा सिवनी देखिए मस्त पुताने लगी हुए दोस्तों यहां पर ठाने पीने के लिए चली आगे बढ़ते हैं चलो प्रोग पहचान होती है यह यह देखिए यहां सब्सक्राइब और अभी एंट्री मारते हैं और दर्सन करते हैं यह देखिए यह कौन से साप है है गोर्नाथ कहां मिलता है यह आप लुद्धा ले रिया हुए देख लेए भाई यह गोर्नाथ बता दो फुर्वा कुन से सापेगा वह है एक हाल पाती मिलता है यह देखिए दाई यह दुकान लगाए दाई तक कहां क्या चो यह क्या अच्छ तक कईसे आज सुबह ले प्रेकत्ता बजे लगाए दुकान चार बजे ले यह देख सकते हैं यहां पे नारियल पूल अगर बत्ती सब भी लेगा है दुस्तों आपको पूरा जगा मस्त महल है आज पूरा यहां का यह देखिए अभी अपन लोग एंट्री मारेंगे हृष ओल है झाल बत्ता है है देक्त वाल अजित है ले ँग्रूरी अगर Pra deceπ्ँ पूरा बसूंग कर दो